नमस्कार दोस्तों, Saving Fund YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों दो हज़ार तेईस में Post Office जो एफडी स्कीम है यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम पर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट रेट दे रहा है। तो अगर आपका अकाउंट Post Office में नहीं है तो आज ही दोस्तों ओपन करवा सकते हैं और एफडी स्कीम में जो इन्वेस्टमेंट करके एक हाई इंटरेस्ट रेट है वो हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि नई इंटरेस्ट रेट के साथ दो हज़ार तेईस में अगर Post Office में आप एक लाख रुपए की एफडी करवाते हैं तो फिर आपको है जो कितना रिटर्न मिलेगा। एक लाख के अलावा दोस्तों यहाँ पर दो लाख, पाँच लाख, दस लाख या फिर पंद्रह लाख अगर आप जमा करवाते हैं तो फिर आपको यहाँ पर एक साल, दो साल, तीन साल या फिर पाँच साल अलग अलग मैच्योरिटी के बाद आपको है जो कितना रिटर्न मिलेगा। यानी दोस्तों इस वीडियो में आपको पूरी कैलकुलेटर पर पूरी कैलकुलेशन दिखाने वाला हूँ कि आप एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख जमा करने पर आपको है जो कितना रिटर्न मिलेगा अलग अलग मैच्योरिटी पर। तो दोस्तों post office F D scheme की कंप्लीट डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि Post Office का जो एफडी अकाउंट है वो कौन कौन खुलवा सकता है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, कोई भी भारतीय नागरिक जिनकी उम्र कम से कम यहाँ पर दस साल का कोई अगर आपके घर में बच्चा है तो आप उनके नाम से भी अकाउंट है जो ओपन करवा सकते हैं और अधिकतम उम्र की यहाँ पर है जो कोई भी लिमिट नहीं है। इस एफडी अकाउंट को दोस्तों आप अपने नज़दीकी किसी भी Post Office में जाकर है जो खुलवा सकते हैं। यहाँ पर आपका जो डॉक्यूमेंट लगेगा normal K Y C, PAN card, आपका आधार कार्ड और पासपोर्ट साइज फोटो देकर साथ में दोस्तों यहाँ पर आपका जो सबसे पहले बेसिक सेविंग अकाउंट है जो ओपन होगा, उसके बाद आप उसमें है जो फिक्स डिपॉजिट कर पाएंगे। दोस्तों Post Office का जो एफडी अकाउंट है आप यहाँ पर है जो सिंगल अकाउंट यानी कि आप अपने खुद के नाम से, अकेले के नाम से खुलवा सकते हैं या फिर हस्बैंड या वाइफ मिलकर या आपका कोई बच्चा है तो वो साथ में ज्वाइंट होकर आप जॉइंट अकाउंट भी है जो ओपन करवा सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप चाहें तो अपने नाम से एक से अधिक यानी कि दो, तीन, पाँच जो एफडी अकाउंट है वो खुलवा सकते हैं, यानी कि नंबर ऑफ अकाउंट है जो आप खुलवा सकते हैं। बात करें दोस्तों एफडी स्कीम में है जो डिपॉजिट लिमिट की, यानी कि आप कम से कम और अधिकतम कितना पैसा है जो जमा करवा सकते हैं एफडी स्कीम में। तो यहाँ पर देख लीजिए, मिनिमम आप इसमें एक हज़ार रुपये है जो डिपॉजिट कर सकते हैं और अधिकतम आप चाहें जितने पैसे की यहाँ पर है जो एफडी करवा सकते हैं। दोस्तों अधिकतम की यहाँ पर है जो कोई भी लिमिट नहीं है। एफडी अकाउंट के मैच्योरिटी की अगर बात करें तो यहाँ पर दोस्तों मैच्योरिटी अलग अलग है, टाइम के लिए है। आप अपना पैसा है जो फिक्स कर सकते हैं, यानी दोस्तों आप इसमें एक साल, दो साल, तीन साल या फिर पाँच साल तक है जो फिक्स डिपॉजिट करवा सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों का एक सवाल होता है कि क्या चार साल की एफडी हम करवा सकते हैं? तो दोस्तों बिल्कुल नहीं, आप दो प्लस दो यानी कि दो दो साल की आप है जो एफडी करवा सकते हैं, बट एक साथ आप चार साल की एफडी है वो नहीं करवा सकते हैं। ऐसा कोई भी Post Office में रूल्स नहीं है।
अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि मान लीजिए आपने पाँच साल की एफ डी करवाई है और आपको यहाँ पर दो साल या तीन साल बाद पैसों की मान लो इमरजेंसी पड़ जाती है, ज़रूरत पड़ जाती है, तो क्या आप अपनी एफ डी को है जो तुड़वा सकते हैं, यानी दोस्तों इस अकाउंट को प्रीमेच्योर क्लोज करवा सकते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर दोस्तों आप एफ डी अकाउंट ओपन करवाने के ठीक छः महीने बाद आप इमरजेंसी के दौरान, यानी कि अगर आपको पैसों की रिक्वायरमेंट हो जाती है छः महीने के बाद, तो आप इस अकाउंट को है जो प्रीमेच्योर क्लोज करवा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो यहाँ पर बेसिक सेविंग अकाउंट का ही मिलेगा, यानी चार परसेंट के करीब ही है जो आपको इंटरेस्ट रेट मिलेगा। बात करें दोस्तों फिलहाल मिलने वाले इंटरेस्ट रेट की, तो वो अलग अलग है। अगर आप दोस्तों एक साल की यहाँ पर Post Office में एफ डी करवाते हैं तो आपको सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट का जो इंटरेस्ट है वो मिलेगा। दो साल की एफ डी पर यहाँ पर है जो सिक्स पॉइंट एट परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलेगा और तीन साल की अगर यहाँ पर है जो आप एफ डी करवाते हैं तो सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। और मान लीजिए अगर आप पाँच साल के लिए, यानी कि जो अधिकतम लिमिट है पाँच साल के लिए आप अपना जो पैसा है वो फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं, तो फिर आपको यहाँ पर दोस्तों हाईएस्ट सेवन परसेंट तक का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो दिया जाएगा। चलिए अब हम दोस्तों यहाँ पर है जो कैलकुलेशन करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक साल की एफ डी देखेंगे, उसके बाद दो साल, तीन साल और पाँच साल की है जो हम कैलकुलेशन करेंगे अलग अलग अमाउंट के साथ। चलिए सबसे पहले अगर आप दोस्तों एक लाख रुपए की है जो एफ डी एक साल के लिए करते हैं तो यहाँ पर आपको एक साल बाद छः हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये का है जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा। यानी टोटल दोस्तों आपको एक साल बाद एक लाख रुपए जमा करने पर एक लाख छः हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये मिलेंगे। वहीं दोस्तों अगर आप है जो दो लाख रुपए एक साल के लिए फिक्स करते हैं तो आपको यहाँ पर तेरह हज़ार पाँच सौ तीस रुपये का इंटरेस्ट मिलेगा। टोटल आपको दो लाख तेरह हज़ार पाँच सौ तीस रुपये मिलेंगे। वहीं दोस्तों अगर आप तीन लाख रुपए एक साल के लिए फिक्स करते हैं तो आपको यहाँ पर एक साल बाद बीस हज़ार दो सौ पंचानवे रुपये का जो इंटरेस्ट अमाउंट मिलेगा और टोटल आपको यहाँ पर तीन लाख बीस हज़ार दो सौ पंचानवे रुपये। पाँच लाख फिक्स करने पर दोस्तों यहाँ पर आपको जो रिटर्न मिलेगा एक साल बाद पाँच लाख तैंतीस हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये। वहीं दोस्तों अगर आप Post Office में दस लाख रुपए सिर्फ एक साल के लिए है जो फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो आपको यहाँ पर sixty seven thousand six hundred fifty one यानी कि सड़सठ हज़ार छः सौ इक्यावन रुपये का है जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा। अब दो साल की एफ डी पर है जो आपको कितना मिलेगा, तो मान लीजिए आपने एक लाख रुपए दो साल के लिए फिक्स किया है तो आपको यहाँ पर जो दो साल बाद आपको इंटरेस्ट मिलेगा तेरह हज़ार नौ सौ पचास रुपये। वहीं दो लाख रुपए अगर दो साल के लिए फिक्स करते हैं तो सत्ताईस हज़ार नौ सौ एक रुपये का आपको इंटरेस्ट मिलेगा। अगर तीन लाख रुपए आप दो साल के लिए फिक्स करते हैं तो फिर आपको इकतालीस हज़ार आठ सौ बावन रुपये का है जो इंटरेस्ट मिलेगा। पाँच लाख रुपए फिक्स करने पर दोस्तों यहाँ पर आपको उनसत्तर हज़ार सात सौ तिरपन रुपये का है जो इंटरेस्ट मिलेगा दो साल बाद। वहीं दोस्तों आप दस लाख रुपए है जो फिक्स डिपॉजिट करते हैं सिर्फ दो साल के लिए तो यहाँ पर आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा एक लाख उनचालीस हज़ार पाँच सौ सात रुपये।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पर तीन साल की एफडी पर। तो दोस्तों अगर आप एक लाख रुपए तीन साल के लिए फिक्स करते हैं तो यहाँ पर आपको इक्कीस हज़ार दो सौ इकतालीस रुपये का इंटरेस्ट मिलेगा। वहीं मान लीजिए आप दो लाख रुपए है जो दो लाख रुपए की एफडी करवाते हैं तो यहाँ पर आपको तीन साल बाद बयालीस हज़ार चार सौ तिरासी रुपये का जो इंटरेस्ट मिलेगा। वहीं दोस्तों तीन लाख रुपए अगर आप फिक्स करते हैं तो यहाँ पर आपको तिरसठ हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये का है जो इंटरेस्ट मिलेगा। और टोटल दोस्तों आपको यहाँ पर है जो तीन साल बाद तीन लाख तिरसठ हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये मिलेंगे। वहीं दोस्तों अगर आप पाँच लाख रुपए तीन साल के लिए फिक्स करते हैं तो यहाँ पर आपको एक लाख छः हज़ार दो सौ आठ रुपये का है जो इंटरेस्ट मिलेगा। वहीं मान लीजिए अधिकतम आप दस लाख रुपए है जो Post Office में तीन साल के लिए फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो आपको दोस्तों यहाँ पर जो इंटरेस्ट अमाउंट मिलेगा तीन साल बाद वो दो लाख बारह हज़ार चार सौ सत्रह रुपये का। यानी दोस्तों दस लाख रुपए जमा करने पर तीन साल बाद आपको टोटल जो पैसा मिलेगा वो मिलेगा यहाँ पर बारह लाख बारह हज़ार चार सौ सत्रह रुपये का एक हाई जो इंटरेस्ट अमाउंट है वो आपको मिलेगा। बात करें यहाँ पर पाँच साल की एफडी पर आपको है जो कितना रिटर्न मिलेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर मान लीजिए आप एक लाख रुपए पाँच साल के लिए जो फिक्स डिपॉजिट करते हैं Post Office में तो यहाँ पर आपको जो इंटरेस्ट रेट मिलेगा वो सेवन परसेंट का मिलेगा। तो इस हिसाब से दोस्तों आपको एक लाख डिपॉजिट करने पर यहाँ पर पाँच साल बाद है जो एक लाख पैंतीस हज़ार नौ सौ उनतीस रुपये है जो रिटर्न मिलेंगे। वहीं आप दो लाख रुपए अगर पाँच साल के लिए फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो यहाँ पर आपको है जो टोटल रिटर्न मिलेगा दो लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ उनसठ रुपये का। तीन लाख रुपए अगर आप पाँच साल के लिए फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो यहाँ पर आपको तीन सौ सॉरी पाँच साल बाद आपको जो रिटर्न मिलेगा चार लाख सात हज़ार सात सौ अट्ठासी रुपये का। वहीं मान लीजिए अगर आप पाँच लाख रुपए पाँच साल के लिए फिक्स करते हैं तो आपको पाँच लाख का जो रिटर्न मिलेगा वो मिलेगा यहाँ पर छः लाख उन्नीस हज़ार छः सौ अड़तालीस रुपये मिलेंगे। वहीं बात करें यहाँ पर है जो दस लाख रुपए की, यानी कि मान लीजिए आपके पास दस लाख रुपए हैं, आप Post Office में एफडी अकाउंट ओपन करवा के उसमें दस लाख रुपए पाँच साल के लिए है जो इन्वेस्टमेंट करते हैं तो दोस्तों आपको पाँच साल बाद जो मैच्योरिटी पर अमाउंट मिलेगा दस लाख पर वो मिलेगा यहाँ पर तेरह लाख उनसठ हज़ार दो सौ छियानवे रुपये का। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको पूरी कंप्लीट अलग अलग मैच्योरिटी वाइज अलग अलग अमाउंट के साथ है जो कैलकुलेशन करके बता दी है। इसके अलावा आप कितना पैसा Post Office की एफडी स्कीम में है जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो दोस्तों आप कमेंट करके जरूर बताएं। बिल्कुल यहाँ पर दोस्तों कैलकुलेशन के साथ आपको है जो रिप्लाई किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों Post Office की सभी प्रकार की वीडियो हमारे चैनल पर अवेलेबल है, जाकर आप है जो चेकआउट कर सकते हैं। M I C scheme, top three scheme, इसके अलावा सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, वो सारे वीडियो अवेलेबल हैं और उन सभी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, जाकर आप जरूर चेक करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक जरूर करें। साथ ही दोस्तों सेविंग और इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग इसी प्रकार की वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.